नमस्कार एंड हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर योगेंद्र और आप देख रहे हैं आपका YouTube channel doctor Yogendra Bola and health tips. दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं बहुत ही एक इंपॉर्टेंट मेडिसिन के बारे में। ये एक मेडिसिन इंजेक्शन के रूप में है और इसका नाम है इंजेक्शन Enoxaparin. दोस्तों, इंजेक्शन Enoxaparin एक ये एंटीकोएगुलेंट मेडिसिन है। कोएगुलेशन का मतलब दोस्तों जमावट, HINDI में कोएगुलेशन को हम बोलते हैं जमावट। ये एंटीकोएगुलेंट है, यानी कि जमावट को रोकता है, खून की जमावट को रोकता है, ब्लड क्लॉट्स बनने से रोकता है। तो इसका जो मेन उपयोग है वो है it is used to treat and prevent formation of blood clots, यानी कि ये तो ब्लड क्लॉट्स बनने से रोकता है और अगर बन जाए तो उनको और बड़ा होने से रोकता है। It stops existing blood clots to become bigger, यानी कुछ जो क्लॉट्स बन गए हैं खून में किधर, तो उनको बड़ा होने से रोकता है। इस तरह से बहुत ही इसका इम्पोर्टेंट यूज़ है दोस्तों, आज के समय में काफ़ी उपयोग में आता है ये एंटीकोएगुलेंट मेडिसिन। दोस्तों, ये काम कैसे करता है? इंजेक्शन Enoxaparin हमारे शरीर के अंदर ब्लड को आर्टरीज में, धमनियों में स्मूथली फ्लो करने में मदद करता है, ताकि खून, रक्त हमारे शरीर में स्मूथली फ्लो होते रहे। ये क्या करता है, कुछ हमारे शरीर के अंदर ब्लड क्लॉटिंग प्रोटीन्स होते हैं, कुछ ऐसे प्रोटीन्स होते हैं जो ब्लड क्लॉट करते हैं, उनकी जो एक्टिविटी है, उनकी जो कार्य है, उनको उनको कम करता है, उनकी जो एक्टिविटी उनको कम कर देता है। इस तरह से ब्लड क्लो क्लॉट होने से इंजेक्शन Enoxaparin रोकता है by inhibiting blood clotting proteins. जो ब्लड क्लॉटिंग प्रोटीन्स है उनकी एक्टिविटी को रोकता है, कम करता है। इस तरह से ये काम करता है। इसलिए दोस्तों, इंजेक्शन Enoxaparin ये एक एंटीकोएगुलेंट मेडिसिन है, यानी खून की जमावट को रोकता है। इसको Blood Thinner भी बोलते हैं, यानी जो खून को पतला रखता है, पतला करता है। और एक, एक heparin का टाइप है जो खून पतला रखने की दवाइयाँ होती है। दोस्तों, जो इंजेक्शन Enoxaparin ये प्रिस्क्रिप्शन मेडिसिन है, आपको डॉक्टर्स के प्रिस्क्रिप्शन पर ये मिलेगी। ये हमेशा इस बात का ध्यान रखेंगे आप। इसके यूजेस बताते हैं हमको, किन किन बीमारियों में इंजेक्शन Enoxaparin काम में आता है। दोस्तों, कहाँ भी शरीर में जब क्लॉट्स बन जाते हैं, ब्लड क्लॉट्स बन जाते हैं, खून के धक्के बन जाते हैं, तो बीमारी पैदा हो जाती है। अगर ब्रेन के अंदर, हमारे मस्तिष्क के अंदर जब खून की नसों में, धमनियों में ब्लड क्लॉट बन जाता है तो लकवा आ जाता है। दोस्तों, इसको हम बोलते हैं स्ट्रोक। अचानक से एक झटके में लकवा आ जाना, शरीर का किसी भी अंग का कमज़ोर पड़ जाना, पैरालिसिस हो जाना, इसको मेडिकल टर्म्स में सेरिब्रल वैस्कुलर एक्सीडेंट भी बोलते हैं, यानी सेरिब्रल दिमाग की नसों के अंदर कोई एक्सीडेंट हो जाना, ब्लड क्लॉट आ जाना अचानक से। दोस्तों, इन बीमारियों में, स्ट्रोक की बीमारी में ये इंजेक्शन उस समय भी उपयोग में आता है। दूसरा है, जब फेफड़ों में, हमारे फुफ्फुस में, लंग्स के अंदर जब क्लॉट बन जाता है वेन्स के अंदर, उसके अंदर उसको बोलते हैं पल्मोनरी एम्बोलिज्म। इस बीमारी में भी इसका उपयोग करते हैं। हार्ट की जो धमनियाँ है, कोरोनरी आर्टरीज है, हार्ट, हार्ट की जो खून की नसें होते हैं उनको कोरोनरी आर्टरीज बोलते हैं। कोरोनरी आर्टरीज के अंदर जब ब्लड क्लॉट आ जाता है, रुकावट आ जाती है, तो छाती में दर्द आना, चेस्ट पेन आना, हार्ट अटैक आना, अंजाइना भी बोलते हैं इसको, अनस्टेबल अंजाइना, इसके अंदर भी इसका उपयोग होता है। जब हमारे डीप वेन्स यानी शरीर के अंदर जो गहरी डीप काफ़ी अंदर शरीर के अंदर जो वेन्स हैं उनके अंदर जब क्लॉट बन जाता है, थ्रोम्बोसिस हो जाता है, तो उसको हम बोलते हैं डीवीटी यानी कि डीप वेन थ्रोम्बोसिस। उसके अंदर जब क्लॉट बन जाते हैं तब इंजेक्शन ENOXAPARIN का उपयोग करते हैं। या कुछ सर्जरीज है, ऑर्थोपेडिक सर्जरीज यानी कि जो अस्थि रोग वाले डॉक्टर सर्जरीज करते हैं, जैसे कि knee replacement surgery, hip replacement surgery, उस समय भी, ताकि क्योंकि ये सर्जरी काफ़ी लंबी चलती है तो उस समय क्लॉट नहीं बने, कॉम्प्लिकेशंस नहीं हो, तब उपयोग करते हैं। या कुछ जनरल सर्जरीज जिसमें ऑपरेशन लंबा चल रहा है तब भी इंजेक्शन ENOXAPARIN उपयोग में लेते हैं। तो इन इन अवस्थाओं में हम इसका उपयोग लेते हैं। दोस्तों इसका जो डोज है, डोसेज क्या होना चाहिए, लगभग ये इंजेक्शन फोर्टी एम जी, सिक्सटी और एटी इन अलग अलग स्ट्रेंथ्स में आता है, बट डॉक्टर्स डोज डिसाइड करते हैं आपकी एज, सेक्स, वेट और बीमारी के हिसाब से। आपकी एज क्या है, आपकी एज देखेंगे, आपका वेट क्या है, उस हिसाब से आपका डोज एडजस्ट होगा, आपका जो रोग है उसकी क्या गंभीरता है, सीवियरिटी क्या है, इस हिसाब से आपका डोज डॉक्टर्स सेट करेंगे। दोस्तों देने का क्या तरीका है, ये इसको मोस्टली ज़्यादातर सबक्यूटेनियस दिया जाता है, यानी कि स्किन और मसल के बीच में, स्किन और मसल के बीच में ये दिया जाता है इंजेक्शन। इस बात का भी ध्यान रखेंगे आप, जो भी ट्रेंड नर्स है, स्टाफ है, डॉक्टर्स है, वो इंजेक्शन आपको लगाएंगे। <clears throat> दोस्तों side effects, जैसे कि हर मेडिसिन, हर दवाइयों के side effects होते हैं, इंजेक्शन ENOXAPARIN के भी side effects हैं। जो प्रमुख side effects हैं ध्यान रखने लायक है वो हम आपको बताएंगे। जो सबसे प्रमुख साइड इफ़ेक्ट है वो है हेडेक, सिर में दर्द होना, ये इसका एक साइड इफ़ेक्ट देखा गया है। दूसरा है इंपॉर्टेंट ब्लीडिंग, कहीं भी इंजेक्शन ENOXAPARIN वगैरह इनका इस्तेमाल जब होता है तो ब्लीडिंग होने का खतरा होता है, क्योंकि ये Blood Thinner मेडिसिन हमने आपको बताया, ब्रेन में ब्लीडिंग हो सकती है, हो सकता है आपके गम्स में ब्लीडिंग हो, नाक से ब्लीडिंग हो, आपकी यूरिन में ब्लीडिंग हो, इन बातों का ध्यान रखेंगे। थ्रोम्बोसाइटोपिनिया यानी कि आपके प्लेटलेट्स काउंट शरीर के अंदर, खून के अंदर कम हो जाते हैं, और लीवर एंजाइम्स बढ़ा देता है ये, लीवर पे भी इसका इफेक्ट होता है तो लीवर एंजाइम्स बढ़ जाते हैं। इस तरह से ये चार पाँच प्रमुख इसके side effects हैं। दोस्तों इंजेक्शन एंड ENOXAPARIN इस्तेमाल करते समय प्रिकॉशंस क्या इस ध्यान रखना चाहिए, कौन सी कौन सी इंपॉर्टेंट बातें हैं वो ध्यान रखनी चाहिए।
एक तो ये ध्यान रखना चाहिए कि इंजेक्शन लगाने के बाद में जो इंजेक्शन साइट है उसको आपको रब ज़्यादा ज़ोर से नहीं करना है, क्योंकि कई बार इंजेक्शन साइट को रब करने से हो सकता है उधर ब्लीडिंग हो, इंजरी हो, ब्रूजिंग हो, इस तरह से तकलीफ़ हो सकती है। तो इस बात का ध्यान रखेंगे। और अगर आपका कोई हार्ट वॉल रिप्लेसमेंट हो चुका है या आपको हार्ट के वॉल की कोई बीमारी हो तो डॉक्टर को ज़रूर बताना है। आपको किडनी या लीवर संबंधी कोई बीमारी तो वो भी डॉक्टर को बताएंगे, क्योंकि इसका डोज एडजस्टमेंट डॉक्टर्स अपने हिसाब से करेंगे। अगर आप ब्रेस्ट फीडिंग और प्रेगनेंसी है तो नॉर्मली इस अवस्था में इंजेक्शन यूज़ कर सकते हैं, फिर भी आपको डॉक्टर को बताना है और अल्कोहल के साथ में इसको अवॉइड करना है। ड्राइविंग करते समय ये इंजेक्शन में कोई दिक्कत नहीं है, इन बातों का ध्यान रखें आप। दोस्तों, आज हमने एक इम्पॉर्टेंट दवाई इंजेक्शन Enoxaparin के बारे में आपको बताया। दोस्तों, ये इंजेक्शन काफ़ी उपयोग में आता है, ताकि इसलिए हमने आपको ये इंपॉर्टेंट जानकारी दी। आशा करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आएगा। इसको आप लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया सब्सक्राइब कीजिए ताकि ऐसे वीडियोस हम आपको और ला के दे सकें। मैं आपको ला ला कर दूंगा एक नया वीडियो। तब तक के लिए मैं डॉक्टर योगेंद्र आपसे आज्ञा लेता हूँ। नमस्कार, Jai Hind.